Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं अपने इस शतावरी के पौधे को लेकर आई हूँ। इसे आयुर्वेद में औषधियों की रानी, क्वीन ऑफ हर्ब्स भी कहा जाता है। इसे शतावर, शतमूल, शतमूली भी कहते हैं। इसका बॉटनिकल नेम है एस्पैरागस रेसिमोसस। इसकी गांठ या जड़ का प्रयोग किया जाता है और पत्तियों को सब्जी के रूप में भी बनाकर खाया जाता है। आयुर्वेद में इसे रसायन या होल बॉडी टॉनिक भी कहा जाता है। इसके बहुत सारे गुण हैं। इसकी जड़ का प्रयोग आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में काम आता है। विशेष रूप से स्त्रियों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए चमत्कारी है शतावरी की जड़ का चूर्ण। फीमेल हार्मोन्स को बैलेंस रखता है और साथ से पीड़ित महिलाओं के लिए ये बहुत ही लाभकारी है। इनफर्टिलिटी की समस्या को दूर करता है, नर्वस सिस्टम को स्वस्थ रखता है, मेनोपॉज की समस्या से पीड़ित महिलाओं को आराम पहुंचाता है और उसके लक्षणों को कम करता है। इसका सबसे बड़ा गुण उन महिलाओं के लिए है जिनके अभी बच्चे हुए हैं परंतु दूध नहीं उतरता है या कम आता है, उसे शतावरी की जड़ का चूर्ण देने से बहुत लाभ होता है। यह एंटीऑक्सीडेंट युक्त है, वात पित्त को कम करता है। इसका स्वाद मीठा और कड़वा होता है और इसकी तासीर ठंडी होती है। इसको लगाने का सही समय है या तो बरसात के शुरू में, जून जुलाई में, या फिर फरवरी मार्च में। इस समय यह पौधा आसानी से लग जाता है। यह पौधा बीज से और जड़ से दोनों तरह से लग जाता है। मिट्टी जो तैयार करे उसे वेल ड्रेन रखे। 6.5 से 7 के बीच के पीएच वाली मिट्टी में यह अच्छे से ग्रो करता है। एसिडिक मिट्टी से पौधा मर सकता है, तो रेतीली मिट्टी, नॉर्मल गार्डन सॉइल में पौधे को लगाइए। और ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट करीब 30% तक मिला लीजिए। इस पौधे को टेम्परेचर कम नहीं होना चाहिए, करीब 20 से 30% temperature, twenty to thirty degree temperature अच्छा रहता है इसके लिए। और अधिक ठंड होने पर इसलिए ये पौधा डॉर्मेंसी में चला जाता है। इस पौधे को पूरी तरह से फुल सनलाइट वाले स्थान पर रखें, जहां प्रतिदिन कम से कम छः से सात घंटे की धूप आती हो। शेड वाले स्थान पर न रखें, बिल्कुल अच्छी धूप वाले स्थान पर रखिए। और पानी का ध्यान रखिए। ये इसकी जड़ है, इसी का प्रयोग दवाइयाँ बनाने के काम आता है। ये पौधे का बीज है और ये देखिए मैच्योर हो चुका बीज, इससे नया पौधा तैयार होता है। और फिर पौधे को लगा के पानी दीजिए और पानी ज़्यादा ना होने पाए, नहीं तो जड़ों को नुकसान पहुंच सकता है। और मिट्टी की सतह करीब एक इंच सूखने पर ही पानी दीजिए और मिट्टी में नमी बनाए रखिए। शतावरी के पौधे को जैविक खाद जैसे कि गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, नीम की खली, सरसों की खली, रॉक फॉस्फेट आदि दें। साल में दो से तीन बार इसको फर्टिलाइज करें पौधे को।
पौधा पूरी तरह तैयार होने में दो से तीन वर्ष लग जाता है और खाने योग्य जड़ें तैयार हो जाती हैं। पौधे को विकसित हो जाने पर इसमें फूल और फल भी आते हैं। इसके बीजों के मैच्योर हो जाने पर उनसे नया पौधा तैयार कर सकते हैं। पौधे को इसकी जड़ों, जिसे कि मुकुट भी कहते हैं, उससे भी द्वारा भी लगा सकते हैं। शतावरी के पौधे की जड़ें मिट्टी में तेज़ी से फैलती हैं नीचे तक, तो गमला अच्छी गहराई वाला लें ताकि जड़ों को अच्छे से फैलने के लिए स्थान मिले और उन्हें अच्छी तरह से डेवलपमेंट हो। अगर खेतों में लगाया जाता है तो इसके कंद बहुत बड़े-बड़े हो जाते हैं, क्योंकि यह एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। इसकी खेती बहुत ही लाभप्रद है। इसकी जड़ों को ऊपरी सतह निकाल कर उबाल कर सुखा लेते हैं और फिर उसका पाउडर बनाकर उसका इस्तेमाल किया जाता है। यह कांटे वाला पौधा होता है, तो ध्यान रखें। और फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारे यह शतावरी का प्लांट? ये बहुत ही गुणकारी प्लांट है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching the video. Take care, bye.